हाँ फीक्स स्वीच ओफ प्रॉब्लेम इनी सैमसंग एम सीरिस नमस्कार दोस्तों सवागर अब सभी का तिकिराज यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप स्वीच ओफ प्रॉब्लेम फिक्स कर सकते हैं अगर दोस्तों आपके जो डिवाइस है वह आटमेटिक बंठ हो जाते हैं अपनी आभी दोस्तों स्वीच ओफ हो जाते मोबाइल तो आप उसको कैसे फिक्स कर सकते तो आज के इस वीडियो वाटोस में आपको इसी का सोलुशन बताने वाला हो तो अगर दोस्तों आपको भी करना है प्रॉब्लेम सोर्फ तो दोस्तों वीलियो कब वद्ट जरू देखेगा मैं आपको शोग करके बढ़ाओंगा यहाँ पर के से आपको यह प्रॉब्लेम करना है कई सारे लोग रोजय को यहीं स्काष्ञा करते हैं तो के वज़ए से आपको यह problem यह error आते हैं कि यह नोग जो है उससे फिर कि खोट का सेट्रींग के वजज़ से आंदर से और मोबाइल डिवाइस करें कर जाते हैं तो साथ-अपर powerful में यह जाते हैं क्या हैं तो सौलूशन करने के लिए शायर साधन पर आपने चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं करका है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक जरू से कर देना अगर आपको ऑनलाइन पेसा खामाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो आप आपको अपने मुबाइल पर चेक करना है तो दोस्तों आप अपने मुबाइल पर जाएए और चेक कीजिए कि आपका जो शेडूल मोट है ठीक है ऑटो पाउर शेडूल मोट अगर इनेवल है तो आप उसको बंद करें कई सारे डिवाइस में हमें यह सेटिंग मिल जाते है और जहां से हम अपने फोन को शेडूल पर सेट कर जाते हैं और शेडूल सेट करने के बार आपने अपने मोबाइल जो है वह बंद हो जाते हैं तो आपको ऑटमेटिक शेडूल जो है वह बंद करना होगा उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पर ओटो रिश्टार्ट सेटि ट्रीडोस में क्लिक करते हुए जाना और आपको यह जो बटन है उसको भी बंद कर देना है एड़ेप्टिफ पाउर सेविंग को भी बंद कर देना है ठीक है और उसके बाद दोस्तों आपने मुबाइल पर अगर पाउर सेवर वगरा लगाया हुआ है तो उसको भी बंद कर देना है तो यह सारे सेटिंग सेट होने के बाद देखें प्रॉब्लम आपका फिक्स हो जाएगा तो अगर यह रहा आपका रिजन तो इससे डेफिनेटली सॉल्फ होगा अगर यह रिजन नहीं कुछ और रिजन के वज़ए से आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो उसका आप को अलग से सोलीशन करना है माना यहिड़िया की सरे रहे अप्लिकेशन से और उन में सिक कही सरे ब्लेट अप्लिकेशन भी हो सकते हैं अगर आपने कोई भी काफी ज्यादा हेवी हो जाते ठीक है लेक करना लग जाते उसके बाद प्रोप्रोब्लेम आ जाते हैं तो आपको भी ध्यान पे देना लाध के नहीं करना है अа और चार्जिंग करना है गेमिंग में करना है लोंग टाइम नहीं करना है अगर आपका मुबाइल पे जो रेम है वो कम है और अगर प्रोब्लेम आए तब तो आपको छोड़ना होगा गेमिंग बगरा करना थोड़ा फोन को यहां पर रेस्ट देना है उसके बाद चार्जिंग करते रही है अपने मुबाइल को टा स्ट्रोंग होते रहेगा सारे साथ में आपको यहां पर प्रॉब्लेम्स भी कमी दिखाई देगा मुबाइल पर तो सौफ़र अपडेट करना है एक बहुत इंपोर्टन रोल होते हैं अपने डिवाइस के अंदर पर उसके बाद दोस्तों यहां पर मान लिजए सौफ़र अ उप्शन ठीक है तो उसमें जाके आप अपने रिसेट के जो उप्शन उसमें क्लिक करना है और मुबाइल को कॉम्प्लिटली रिसेट कर देना है तो जैसी आपके मुबाइल कॉम्प्लिटली रिसेट हो जाएगा कुछ दिन आप ऐसी उसकी जापने मुबाइल को फ्री करक कर दो कि अबना है.